हरियों मैं हूँ अभी जर्सी फार्म में देखिए ये वाली जो है ये साही वाल है और ये वाली पिछे जर्सी काउज हैं बाकी यहां पर इतनी सफाई रखी गई है देखिए इनको पानी पिने गली पिछे देखिए ये बनाए हुई है स्किन पे देखिए एक भी आपको चिचड दिखाईने देगा आज कल गर्मियां आएं अगर आप बाहर के अवारा पशु देखेंगे तो उनकी स्किन पे बहुत चिचड देखने को मिलेंगे तो यहाँ पे इस तरीके से इनकी केर की जाती है देखिए इसकी स्किन भी बिल्कुल चिचर लेस है यह गौरी नसल का बुल है और इसकी हाइट बहुत ही चोटी है आप देखिए यह जो गाएं है इनके मुकाबले इस बुल की हाइट बहुत चोटी है यह हिमाचल के पहाड़ों में पाए जाता है पहाडी नसल की गाय होती है और ये भी विलुपति की काहर पे पहुच गई है ये बुल इन गायें के सामने कितना चोटा लग रहा है एक ही फ्रेम में दोनों आपको दिख रही है ये साहिवाल और ये उपर वाली जर्ती ये वाली जो है साहिवाल ये फर्स्ट टाइम बच्चा देगी फार्टुरेशन इसकी फर्स्ट टाइम होगी अभी हम लंच कर रहा है यहाँ पर अभी हम एक सब्सक्राइब देखिए गायने वाली एपने के लिए सामने जो वहाँ पैलेगे जा रहा है हम चोड़े बचड़ा है यहां पर देखिए हमने फ़ल दिये और देखिए चोड़ चोड़े बचड़े सफाई देखिए आप कितने अच्छे सी की हुई है बाकि पस इन्ना भी आ गया है काम करते करते सुबा से इन्ना नहीं यह पानी है यह मैं तो ऐसे बोल रहा हूं मैंने तो सिर्फ यह पहली डाल उठाई अभी बाकि यह कर रहे हैं सुबा से काम लड़के मेरी क्लास्मेट तो अभी मैंने देखा दोस्तों पैंचर हो गया है टायर अभी पंचर लगने जा रहा देखिए और यह पंचर लग के बाहर आ रहा है सुबा पंचर लग चुका लग गया लग गया मुझे तो पता पनी था कि इसमें पंचर लगा है टायर में हावा कम लग रही थी पिछले में तो भाई ने एकदम से देखा कील थी छोटी थी देखिए दूसरा पंचर भी यहां पे मिल गया यहां जैसे माइनर यह लगा दो बाइस को भी अब लग रहा है दूसरा पंचर यह ट्यूबलेस टायर का फाइदा होता है एकदम से लग जाता है देखिए टायर खूंडने की जुरूरत नहीं पढ़ती औ और यह फिनिश होने वाला है लग गया दूसरा भी लग गया और देख लोगर और और होगा कोई देखिए भाई यहां पर बड़ी अच्छे तरीके से टायर चेक कर रहे हैं कि कोई तीसरा पंचर ना हो इसमें तो बाई ने अच्छे से चेक कर लिया और दो ही पंचर मिलेश में तीसरा ने मिला अगले टायर में भी हवा डलवाते हैं फिर चलते हैं यहां से क्यूंकि हम कुछ खाने के लिए निकलेते इवनिंग में गर्मी की बज़ए से अगले टायर में हवा अथाथी सिया ना जब में और यहां पर देखिए घास काट रहे हैं इन में से कई तो पहली बार काट रहे हैं एक्सपिरियंस नहीं है और नीचे बहुत सारे बूल हैं आपको दिखाऊंगा मैं बहुत बड़े-बड़े हम से जादा तो उनकी हाइट है जर्सी है साइवाल है यहे बट आम नोट उनकी है देखिए हरे घास के दो बॉरे भर दी हैं में यहां पर देखिए दोस्तों कितना बड़ा साहीवाल नसल का बूल है स्पर्म स्टेशन में हैं अभी हम पिछला वाला साजवाल था और ये वाला जर्सी नसल का बूल है यहां पे बहुत सारे हैं तो सबको मैं एक वीडियो में तो नहीं दिखा सकता अभी यहां पे दो तारिक तक हैं हम 10 दिन और तो आपको दिखाते रहेंगे डेली देखिए बहुत हीूज है एक और भी मैं आपको दिखाता हूँ साथ में है वो बैठा हुआ है खड़ा हो गया अब ये भी जर्सी नसल का ये ये देखिए जो यहां से जहांक रहे है ये और ये जर्सी और साहिवाल का क्रॉस है मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ दूसरे बाड़े में है जो ये देखिए क्रॉस ब्रीड आईए मेरे पीछे तीन लबबड्स हैं वहां पे और एक लबड ये है यहां पे और यहां पे है हमारा प्पिकु ये चो प्पिकु है इसको रेस्क्यू किया गया था पेड गिर板 जिसके अंदर ये था फिर किसी को तो पालनाई पड़ना था इसको नहीं तो ये मर जाता तो फिर पाल लिया मेरे भाईः नहीं इसको मैं भाईय रखतायाँ आज कि पालंपूर में हूं यहां पर यह रहते हैं इसको खुले रखते हैं बस ध्यां रखना पड़ता है कि पंख्या ओन ना हो तो खत्रा है ड़र भी रहे हैं इससे ना यह कॉलता है ना तब शाम के साथ बज़ गए और अम आएं फिश पॉंट के पास साथ में आपको दिखाता हूं 1992 में यहां पर यह बनाया गया था यहां पर यहां पर बैठ के चिल कर रहे हैं और सामने पहाड़ियां दिख रही होगी इनमें बरफ पड़ी है खाने के लिए फन चिप्स और कौन सी यह यह पैपसी लिया आए हम हम खा लेते हैं और वीडियो को करते हैं यहीं प्रेंट मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट व्लाग में हाई हूं अब कर दो कर दो पाल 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 पाल